शिव बाबा याद है ना? वापसी जर्नी है नाटक पूरा हुआ घर जाना है इसलिए आत्मा का बुद्धियोग उसी तरफ लग जाना चाहिए बाबा ने कहा इस समय उंचे से उंचा बाप आया है तुमको पढ़ाने दैवी गुण धारन कराने तो बच्चों को उस दैवी दुनिया में जाने के लिए उनके जैसा संपूर्ण निर्विकारी बनना जाहिए लोकिक पढ़ाई में अगर कोई नापास हो जाए तो फिर से पढ़ने लग जाते हैं लेकिन यहां फिर से पढ़ने की बात नहीं यहां तो पद कम हो पढ़ता है सदास्मृती रहे कि कल्प में एक ही बार यह का चांस मिलता है जो अच्छी रिती पढ़ते हैं वही उस नई दुनिया में जाएंगे तो पढ़ाई में कभी कोई संशय नहीं उठाना जाहिए विनाश की सारी तयारियां हो चुकी हैं लेकिन इस विनाश में मुक्ती मर्ज है लास्ट में बाबा ने कहा जिस मुक्ती के लिए तुमने इतने गुरू किये हठी योग किये फे फिर भी नहीं मिली अब वो मुक्ती दिलाने के लिए यह अंत की लडाई ही निमित बनेगी इस लिए इस विनाश को कल्यानकारी ही कहेंगे इससे सब का हिसाब किताब चुक्तू हो जाएगा और हर चीज पवित्र बन कहते भी है ना अगनी में हर चीज पवित्र हो जाती है अब सुनते हैं महावाक्ष्यों को विस्तार से बाबा ने कहा मेठे बच्चे डेड साइलेंस में जाने का अभ्यास करो बुद्धी बाप की तरफ रहे तो बाप भी तुम्हें अश्यरिरी बनने के लिए सकाश प्रश्ण तुम बच्चों को जब ज्यान का तीसरा नेत्र मिलता है तो कौन सा सक्षात कार हो जाता है उत्तर सत्युग आदी से लेकर कल्युग अंत तक हम कैसे कैसे पाल्ट बजाते हैं यह सारा सक्षात कार हो जाता है तुम सारे विश्व को आदी से अंत तक जान जाते ह जानने को ही साक्षातकार कहा जाता है अभी तुम समझते हो कि हम दैवी गुणों वाले देवता थे आसुरी गुणों वाले बने अब फिर दैवी गुणों वाले देवता बन रहे हैं अभी हम नई दुनिया, नई घर में जाएंगे ओम श्यांती बच्चे बैठे हैं याद की यात्रा में बेहद का बाप तो यात्रा में नहीं बैठे हैं वह तो बच्चों को सकाश की मदद दे रहे हैं अर्थाद इस शरीर को भूला रहे हैं बाप की मदद मिलती है कि बच्चों को शरीर भूल जाए सकाश देते हैं आत्माओं को क्योंकि बाप देखते ही आत्माओं की तरफ है तुम हर एक की बुद्धी बाप की तरफ जाती है बाप की बुद्धी वद्रिस्टी फिर बच्चों तरफ जाती है फर्क है न? डेड साइलेंस यह अभ्यास करते हो dead silence का शरीर को जोड़ अलग होना चाहते हो आत्मा समझती है कि जितना याद करते रहेंगे उतना इस शरीर से निकल जाएंगे जैसे सर्प का मिसाल देते हैं जो मिसाल देते हैं उसमें जरूर कुछ खुबी होती है तुम जानते हो हम शरीर छोड़ कर वापिस चले जाएंगे और फिर आएंगे यह बाते और कोई नहीं जानते यह ड्रामा को कोई भी जानते नहीं है कोई भी ऐसी गरंटी नहीं देते कि इस याद से तुम्हारे विकर्म विनाश होंगे ऐसी बात कोई भी सुनाते नहीं है तुम बच्चे जानते हो हमारी अब वापसी जर्नी है आत्मा का बुद्धियोग उस तरफ है अब नाटक पूरा हुआ अब घर जाना है बाप को ही याद करना है वही पतित पावन है गंगा के पानी को तो लिब्रेटर और गाइड नहीं कहेंगे एक बाप ही लिब्रेटर और गाइड हो सकता है यह भी बड़ी समझने और समझाने की बाते है वह तो है ही भक्ति उनसे कोई कल्यान नहीं हो सकता बच्चे जानते है पानी तो सनान के लिए है पानी कभी पावन नहीं बना सकता ऐसे भी नहीं भावना का भाड़ा मिल सकता है भक्ती मार्ग में उनका महत्व रख दिया है इन सब बातों को कहा जाता है अंदश्रधा ऐसी श्रधा रखते रखते मनुश्यों को टाइटल मिल जाते हैं अंधे की उलाद अंधे, भगवानु वाच है न, अंधे और सज्जे कौन है, यह भी तुम जानते हो, अभी सारे स्रिस्टी के आदी मद्य अंत को बाप द्वारा जाना है, तुम बाप को जान गए हो, इसलिए स्रिस्टी के आदी मद्य अंत और डूरेशन को भी जान गए हो एक एक बात पर विचार सागरमन्धन कर अपना आप ही फैसला करना होता है भक्ती और ग्यान का कॉंट्रास्ट है ग्यान बिलकुल ही न्यारी चीज है यह नौलेज नामी ग्रामी है राजियों की पढ़ाई है न? बच्चों को यह भी मालूम पढ़ा है देवताएं संपुर्ण निर्विकारी थे रच्ता बाप ही बैढ अपना परिजय भी देते हैं वेह है परमात्मा परमात्मा को ही परमात्मा कहते हैं अंगरेजी में सुपरीम सोल कहा जाता है सोल अर्थात आत्मा बाप की आत्मा कोई बड़ी नहीं होती है बाप की आत्मा भी ऐसे ही है जिसे तुम बच्चों की है ऐसे नहीं बच्चे छोटे बाप बड़ा है नहीं वह सुप्रेम नौलेजफुल बाप बहुत प्यार से बच्चों को समझाते रहते हैं पार्ट बजाने वाली आत्मा है जरूर शरीर धरन कर पार्ट बजाएगी आत आत्मा की रहने का स्थान शांतिधाम है। बच्चे जानते हैं आत्माई ब्रह्म महतत्व में रहती हैं। जैसे हिंदुस्तान में रहने वाले अपने को हिंदु कह देते हैं। वैसे ही ब्रह्मांड में रहने वाले फिर ब्रह्म को इश्वर समझ बैठे हैं। ड्रामा में ग अब यह नाटक पूरा होता है। अगर कोई वापिस जाता हो, फिर तो वह रसम पड़ जाए, एक आए दूसरा जाए, फिर उसमें पुनर जनम कहा नहीं जाए, पुनर जनम तो शुरू से ही चलाता है। पहले नंबर में है यह लक्ष्मी नारेण। के डेर मंदिर हैं। सत्युग में मंदिर पूजय आदी होती ही नहीं। वहां तुम पुजय देवी देवता बनते हो, फिर आधा कल्प के बाद पुजारी बनते हो, तो उनको फिर देवी देवता नहीं कहेंगे, फिर बाप आकर पुजय बनाते हैं। और कोई देश में यहे गायन नहीं है। राम राज्ये, रावन राज्ये, अभी तुम समझ गए हो। राम राज्ये का डूरेशन कितना है, सिद्ध करना जाहिए। यहे नाटक है, इनको समझना है। उँच्ते उँच बाप है, वह भी नौलेजफूल है, हम उनके दवारा उँच्ते उँच बनते हैं, उँच्ते उँच पद मिलता है, बाप हमको पढ़ाते हैं, देवी गुण भी धारन करने हैं, बच्चे वर्णन करते हैं, आप ऐसे हैं, हम ऐसे हैं, इस समय तुम जानत हमको इन जैसा संपुल्ण निर्विकारी बनना है। बाप को याद करने के सिवाई और कोई उपाई नहीं है। अगर कोई जानता हो तो बताए। ऐसे थोड़ी ही कहेंगे कि ब्रह्मवत तत्व निर्विकारी है। नहीं, आत्मा ही निर्विकारी बनती है। ब्रह्मवत तत्व को आत्मा नहीं कहा जाता है वह तो रहने का स्थान है बच्चों को समझाया जाता है आत्मा में ही पुद्धी है वह जब तमोप्रधान बन जाती है तो बेसमझ बन जाती है समझदार और बेसमझ है न तुम्हारी बुद्धी कितनी स्वच बनती और फिर म अलेच हो जाती है। तुम्हें purity और impurity के contrast का मालूम पड़ा है। इंप्योर आत्मा वापिस जा नहीं सकती। अब अपवित्र से पवित्र कैसे बने उसके लिए रड़ी मारते रहते हैं। यह भी ड्रामा में नूद है। अभी तुम जानते हो यह है संगम्युग। नहीं, वह शांती धाम में रहते हैं। इसलिए चित्रों में भी दिखाया है। बाकी और जो भी चित्र आदी है। वह हैं भकती मार्ग के। यह है ज्यान मार्ग के जिससे समझाया जाता है सुरिष्टे का चत्र कैसे फिरता है। हम कैसे नीचे उतरते हैं? चोदा कला से बारा कला होती हैं. अभी फिर कोई कला नहीं रही है. नमबरवार तो है न? एक्टर भी नमबरवार होते हैं. कोई का पगार एक हजार, पंद्रा सो, कोई का सो, कितना फर्क हो गया? पढ़ाई में भी कितना रात दिन का फर्क है. उस स्कूल में तो कोई नापास होता है, तो फिर से पढ़ना पढ़ता है. यहां तो फिर पढ़ने की बात ही नहीं. पद कम हो पढ़ता है. फिर कभी पढ़ाई होगी ही नहीं. एक बार ही पढ़ाई होती है. बाप भी एक बार आते हैं बच्चे भी जानते हैं पहले-पहले एक ही राजधानी थी यह तुम किसको भी समझाएंगे तो मानेंगे क्रिश्चन लोग साइंस में भी बहुत तीखे हैं और सब उन्हों से ही सीखे हैं उन्हों की न तो इतनी पारस बुद्धी न पत्थर बुद्धी होती है। इस समय उन्हों की बुद्धी कमाल कर रही है। साइंस का प्रचार सारा इन क्रेशन से निकला है। वो भी सुख के लिए ही है। तुम जानते हो इस पुराने दुनिया का विनाश तो होना ही है। फि से विनाश हो जाएगा सब आत्में शरीर छोड़ कर घर चली जाएंगी इस विनाश में मुक्ती अंदर मर्ज है आधा कल्प मुक्ती के लिए ही मेहनत करते आई है न तो साइन्स और कलिमिटीज जिसको कुदरती आपदाएं कहते हैं यह भी होनी चाहिए समझना चाहिए यह लड़ाई निमित बनती है मुक्तीधाम में ले जाने के लिए इतने सब को मुक्तीधाम में जाना है तुमने भल कितनी भी मेहनत की गुरू की ये हठियोग सीखे कोई भी मुक्तीधाम जाना सके इतने साइन्स के गोले आधी तयार हुए हैं समझना चाहिए विनाश जरूर होगा। नई दुनिया में तो जरूर बहुत थोड़े होंगे, बाकि सब मुक्तिधाम में चले जाएंगे। जीवन मुक्ति में तो पढ़ाई की ताकत से आते हैं। तुम अडोल, अटल, अखंड राज्य करते हो। यहां तो देखो सब खंड के टुकडे टुकडे हैं। बाबा तुमको अटल, अखंड, सारे विश्व की राजधानी का मालिक बनाते हैं। बेहद के बाप का वर्सा है, बेहद की बादशाही। यह वर्सा कब और किस ने दिया। यह किसकी भी बुद्धी में नहीं आता है। सर्फ तुम ही जानते हो ज्यान का तीसरा नित्र आत्मा को मिला है। आत्मा ज्यान स्वरूप बनती है। सो भी ज्यान सागर बाप से ही बनना पड़े। बाप ही आगर रचता और रचना के आदी मध्य अंत का नोलिज दे रहे हैं। है भी एक सेकंड की बाद सेकंड में जीवन मुक्ती। बाकि को मुक्ती मिलती है। यह भी ड्रामा बना हुआ है। रावन के बंधन से सब मुक्त हो जाते हैं। वो लोग विश्प में शान्ती के लिए कितनी महनत करते हैं। यह सर्फ तुम बच्चे ही जानते हो कि विश्प में और ब्रहमांड में शान्ती कब होती है। ब्रहमांड म विश्प में शान्ति कहा जाता है फिर विश्प में शान्ति और सुख दोनों रहते हैं विश्प अलग है और ब्रहमांड अलग है चांड सितारों से परे है ब्रहमांड वहाँ यह कुछ नहीं होता उनको कहा ही जाता है silence word शरीड छोड़ कर साइलेंस में जले जाएंगे तुम बच्चों को वह भी याद है तुम इस समय वहाँ जाने की तैयारी कर रहे हो और कोई भी जानते नहीं तुमको तैयारी कराई जाती है बाकी यह लडाई तो कल्यान कारी है सब का हिसाब किताब जुक्तू होना है सब पवित्र बन जाएंगे योग अगनी है ना अगनी से हर चीज पवित्र होती है जैसे बाप ड्रामा के आदी मद्य अंत को जानते है वैसे तुम एक्टर्स को भी ड्रामा के आदी मद्य अंत को जानना है जानने को ही साक्षात कार कहा जाता है अभी तुम्हारा ज्यान का तीसरा नेत्र खुला है बरोबर हम सारे विश्व को सत्युग आदी से कल्युग अंत तक पूरा जान चुके हैं दूसरा कोई भी मनोश्य मात्र नहीं जानते तुम समझते हो हम जो दैवी गुणों वाले थे वही फिर आशुरी गुणों वाले बनते हैं फिर बाप आकर दैवी गुणों वाला बनाते हैं बाप आते ही हैं पतितों को पावन बनाने दुनिया में और कोई-कोई यह पता नहीं है कि यह देवी देवता घराने वाले ही पूरे चुरासी जनम लेते हैं पावन भी तो पतित भी बनते हैं, यह किसकी बुद्धी में नहीं है, अभी तुम समझते हो, यह तो जड़ चित्र हैं, accurate photo तो उन्हों का निकल न सके, वह तो natural गोरे हैं, प्योर प्रकर्ती से शरीर भी प्योर बनते हैं, यहां तो इंप्योर हैं, यह रंग बिरंगी दुनि कल्यूग में हैं शाम, सत्यूग से कल्यूग में कैसे आते हैं, तुमको नंबर वन से लेकर मालूम पड़ा है, श्री कृष्ण तो गर्ब से निकला और नाम मिला, नाम तो जरूर चाहिए ना, तो तुम कहेंगे, श्री कृष्ण की आत्मा सुन्दर थी, फिर शाम बनी, इ जिसको तुम ही समझते हो, और कोई नहीं जानते, तुमको अब नई दुनिया, नई घर में जाना है, जो अच्छुरिती पढ़ाई पड़ते हैं, वही नई दुनिया में जाएंगे, भाबा है, बेहद की सारी दुनिया का मालिक, सभी आत्माउं का बाप, बाप को मालिक कह जाता है, यह पढ़ाई है, इसमें कोई संशेव प्रश्न नहीं उठ सकता, इसमें शास्त्रवाद करने की दरकार नहीं, एक टीजर सबसे उंचा, वहे बैठ पढ़ाते हैं, वही सत्ते है, सत्ते नारायन की सची कधा, शिक्षा रूप में सुनाते हैं, अच्छा, मेठे मे सिकिलधे बच्चों प्रती, मात पिता बाप दादा का याद प्यार, और गुड मॉर्निंग, रुहानी बाप की, रुहानी बच्चों को, नमस्ते, रुहानी बच्चों की, रुहानी बाप दादा को, नमस्ते, नमस्ते, गुड मॉर्निंग, शुक्रिया बाबा, शुक्रि प्लेंस वर्ड में जाने की तयारी करनी है. याद के बल से आत्मा को संपुर्ण पावन बनाना है. दूसरा ज्यान सागर के ज्यान को स्वरूप में लाना है. विचार सागर मन्रण कर अपना फैंसला आपही करना है. जीवन मुक्ती में श्रेस्चुपद प्राप्त करने के लिए दैवी गुंधारण करने हैं आज का वर्दान बाब के साथ रहते रहते उनके समान बनने वाले सर्व आकर्शनों के प्रभाव से मुक्त भश्व बाब के साथ रहते रहते उनके समान बनने वाले सर्व आकर्षणों के प्रभाव से मुक्त भफ। बाबा ने कहा जहां बाब की याद है अर्थात बाब का साथ है वहाँ बोड़ी कॉंस्यस की उत्पत्ती हो नहीं सकती। बाप के साथ वो पास रहने वाले दुनिया के विकारी वाइब्रेशन अत्वा आकर्शन के प्रभाव से दूर हो जाते हैं। ऐसे साथ रहने वाले साथ रहते रहते बाप समान बन जाते हैं। जैसे बाप उँचे ते उँचा है, ऐसे बच्चों की स्थिती भी उँची बन जाती है। नीचे की कोई भी बातें उन पर अपना प्रभाव डाल नहीं सकती। स्लोगन मन और बुद्धी कंट्रोल में हो तो अशरिरी बनना सहज हो जाएगा। मन और बुद्धी कंट्रोल में हो तो अशरिरी बनना सहज हो जाएगा। ओम शान्ती, अब सुनते हैं आज की अव्यक्त मुरली, इसके लिए उपर दिये गए बोक्स पर क्लिक करें।